Hello friends, Krishna classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A. ⁴th semester की यूनिट फोर्थ जो पोइट्री है, उसमें जो पोएम है Aansoo, जिसको लिखा है Jaishankar Prasad ने और इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है चार्ल्स एस जे वाइट ने। उसके Stanza-5 को हम पढ़ेंगे और उसके Explanation को करेंगे। ठीक है, तो देखो ये दिख रहा है हमें हिंदी में तो ये लिखी थी Jaishankar Prasad ने और इंग्लिश में ट्रांसलेट किया किसने, चार्ल्स एस जे वाइट ने। ठीक है, वैसे तो हमें इंग्लिश में ही पढ़नी चाहिए ये है, ठीक है, लेकिन हम इसका हिंदी वर्जन भी देख लेंगे तो हमारे ज़्यादा अच्छे से ये समझ में आएगा, इसलिए मैं साथ में आपको हिंदी वर्जन भी दे रही हूँ। ठीक है, इसका तो देखेंगे, देखो हिंदी में है ये, बस गई एक बस्ती है स्मृतियों की इसी हृदय में, नक्षत्र लोक फैला है जैसे इस नील निलय में। मतलब बस गई एक बस्ती सी है, बस्ती का मतलब एक घर बन, बसा लिया, बस्ती सी बस गई है। किसकी? स्मृतियों की, यादों की। किसकी यादों की? जो उनकी पत्नी जो मर गई है, एक्सपायर हो गई है, जिनको वो अनलिमिटेड प्रेम करते थे, उसकी जो यादें हैं उसकी एक बस्ती सी उनके हृदय में बस गई है। नक्षत्र लोक फैला है, मतलब नक्षत्र लोक फैला है जैसे इस नील निलय में। निलय का मतलब होता है घर और नील मतलब नक्षत्र लोक से, इसलिए उन्होंने तुलना कर दी है। ठीक है, तो नक्षत्र लोक मतलब तारों में जिस तरह से एक नक्षत्र लोक होता है जिसमें तारे फैले होते हैं, उसी तरह से यादें फैल गई हैं उनके हृदय रूपी निलय में। ठीक है, घर में, हृदय रूपी घर में। ठीक है, अब देख लेते हैं हम इंग्लिश में। हम put up in this very heart a hamlet of memories spread out like star folk in their blue black abode. अब समझ लेते हैं इसको। पुट अप मीन्स बस गई हैं, इन दिस वेरी हार्ट इस मेरे हृदय में, हैमलेट मीन्स होता है एक गांव, कस्बा, छोटा सा गांव, पुरवा। ठीक है, मेमोरीज मीन्स यादगारें या स्मृतियाँ, स्प्रीड आउट मीन्स फैलना, लाइक मीन्स तरह, स्टार फॉल्क, स्टार, स्टार फॉल्क का मतलब होता है, फॉल्क मीन्स होता है झुंड, ग्रुप। जैसे तारे रात में देखते हो आप आकाश में, तो छोटे छोटे तारे एक झुंड के रूप में, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, इस तरह से फैले हुए दिखाई देते हैं।
तो यहाँ पोइट कह रहे हैं कि मतलब जिस तरह से तारे फैल जाते हैं एक उस किसमें, नक्षत्र लोक में, तो उसी तरह से मेरा जो हृदय है, जिसको उन्होंने अपना नक्षत्र लोक से संबोधित किया हृदय को निलय में, तो वो क्या है, in their blue black abode. Abode का मतलब होता है घर या आवास या निवास स्थान, और ब्लू ब्लैक का मतलब वही नीला काला आकाश जो है, ठीक है, इन देयर, इन में, देयर मीन्स अपने, ठीक। अब देखो यहाँ से तो पुट अप मीन्स बस गई है, in this my, in this very heart, मेरे हृदय में बस गई हैं। क्या बस गई हैं? ए हैमलेट ऑफ मेमोरीज, यादों की एक बस्ती, स्मृतियों की एक बस्ती मेरे हृदय में बस गई है। मतलब उसकी यादें ऐसे बस गई हैं, घर बना लिया है उसकी यादों ने मेरे अंदर, वो निकलती ही नहीं है। ऐसा लगता है कि वो बस्ती सी बस गई है। एक, एक मेमोरी नहीं है, बहुत सारी ज़िंदगी की यादें हैं। स्प्रीड आउट, वो फैल गई हैं, लाइक ए स्टार्क फॉल्क, जैसे तारों का एक झुंड होता है वो नक्षत्र लोक में फैल जाता है, उसी तरह से ये भी मेरे हृदय में उसकी यादें फैल गई हैं। In their blue black abode, किसमें फैल गई हैं? इन देयर, अपने ब्लू ब्लैक, नीले काले निवास स्थान में, अवॉर्ड मीन्स निवास स्थान में, ठीक है। अब इसका हम क्या करेंगे, रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और Explanation देखेंगे। रेफरेंस है, these lines have been taken, आप Explanation तो करते आए हैं, इंटरमीडिएट में करते रहे हैं तो आपको करने आते होंगे, रेफरेंस लिखना आता होगा। तो these lines have been taken from book number second of Jaishankar Prasad famous poem Aansoo, ठीक है। ये लाइंस ली गई हैं बुक नंबर सेकंड से। जिस तरह से मैंने बताया था कि इस आंसू में, अ, सेवनटीन बुक्स हैं, सत्रह बुक्स हैं और वन हंड्रेड नाइनटीन स्टेंजाज हैं। तो ये जो Stanza-5 है वो किससे लिया गया है? Stanza-5 बुक नंबर टू से लिया गया है, ठीक है। और Jaishankar Prasad, Jaishankar Prasad की फेमस मीन्स प्रसिद्ध पोएम मीन्स कविता Aansoo. The book second consist of eleven stanza of four lines, और जो बुक सेकंड है ना उसमें कितने स्टेंजा हैं? इलेवन स्टेंजाज हैं। और बुक नंबर फर्स्ट में कितने स्टेंजा आते हैं? फोर। बुक नंबर फर्स्ट में फोर स्टेंजा आते हैं और इसमें कितने? इलेवन स्टेंजा हैं और फोर लाइंस ईच, प्रत्येक चार लाइन का, और प्रत्येक स्टेंजा कितने का है? चार लाइन का स्टेंजा है और इलेवन स्टेंजा। इसके कॉन्टेक्स्ट को देखेंगे। हम्म।
These lines expresses sense of loss that fills the poet's heart. These lines, ये पंक्तियाँ, एक्सप्रेसेस मीन्स व्यक्त करती हैं sense of loss, sense means भाव या अर्थ ऑफ लॉस मीन्स खोने के, खोने के भाव को, दैट जो फिल्स भर देती हैं, द पोइट्स हार्ट, पोइट के हृदय को भर देती हैं। ही रिमेन्स, वो है लॉस्ट, रिमेन्स मीन्स रहता है, यहाँ से फिर से देखते हैं, ठीक है। ही मीन्स वो है, रिमेन्स मीन्स रहता है, लॉस्ट मीन्स खोया, इन द स्वीट मेमोरी, मधुर यादगार में, ऑफ हिज डियर, अपनी प्रिय डिपार्टेड पत्नी, डिपार्टेड, सॉरी डिपार्टेड वाइफ, मतलब उन उसकी जो डिपार्टेड वाइफ का मतलब है जो पत्नी डिपार्टेड हो गई है, मर गई है, चली गई है, विदा ले लिया है जिसने, ठीक है। डिपार्टेड का मतलब होता है डिपार्चर, विदा लेना, चले जाना। तो हमेशा वह उस अपनी प्रिय पत्नी जो डिपार्टेड हो गई है, मर चुकी है, उसकी स्वीट मेमोरी में वो क्या रहता है, रिमेन्स लॉस्ट, खोया रहता है। इसका Explanation देखेंगे। The poet has lost his dear wife, कवि ने अपनी प्रिय पत्नी को खो दिया है। हर अनटाइमली डेथ, उसकी अनटाइमली डेथ ने, असमय मृत्यु ने, हैज मेड हिम इम्पेशेंस, उसकी असमय मृत्यु ने, अनटाइमली डेथ का मतलब असमय जो मृत्यु, एक तो समय वाली मृत्यु होती है, टाइमली डेथ होती है, मतलब जब व्यक्ति बुजुर्ग हो जाता है तो उसे मरना ही होता है, और जब उसका मरने की उम्र नहीं है, वो यंग है, युवा है, अपनी ज़िंदगी को जी रहा है, तो उसे कहेंगे अनटाइमली डेथ। तो हैज मेड मीन्स बना दिया, हिम मीन्स उसको, किसको, जयशंकर प्रसाद को, इम्पेशेंट अधैर्य बना दिया है। जयशंकर प्रसाद को उनकी अनटाइमली डेथ ने अधैर्य बना दिया है। His heart is filled with deep agony, उसका जो हृदय है वो डीप एगोनी से भर चुका है, भर गया है। ही इज अपसेट, वह अपसेट है। To express his sense of suffering, to express means व्यक्त करना, हिज सेंस ऑफ सफरिंग अपने कष्टों के सेंस को, भाव को एक्सप्रेस करके, व्यक्त करके, ही यूजेज वह प्रयोग करते हैं पोएटिक इमेजरी, काव्यगत इमेजरी को, इमेजरी मतलब कल्पना को, ऑफ टाउन, एक टाउन की, that is populated, that is populated जो क्या हो चुकी है, पॉपुलेटेड हो चुकी है, मतलब इस जो आबादी फैल चुकी है, इन हिज हार्ट उसके हृदय में, विद मेमोरीज, मेमोरीज की, ऑफ हिज वाइफ उसकी पत्नी की, ठीक है। मतलब अपने सेंस ऑफ सफरिंग्स को एक्सप्रेस करना क्या है उसके लिए करके वह क्या करता है, पोएटिक इमेजरी को, टाउन की एक पोएटिक इमेजरी को एक्सप्रेस करता है। जैसे उसने यहाँ पर ये किया है ना, ये क्या बताया है उसने यहाँ पर? Put up in his, put up in this very heart a hamlet of memories. मतलब यहाँ पर वो अपनी सफरिंग्स को तो बता रहा है और यहाँ पर एक टाउन की पोइटिक इमेजरी को उसने क्या किया है, एक्सप्रेस किया है, जो क्या कर गई है, जिसकी पॉपुलेटेड हो गई है, जिसकी आबादी हो चुकी है, इन हिज हार्ट जो आबादित कर गया, जिसकी जनसंख्या हो गई है, किसके साथ, विद मेमोरीज, मतलब जिसकी आबादी को उसने, जैसे घर बन गया, घर में जैसे एक कस्बा बस गया, कस्बे में लोग रहते हैं, उनकी आबादी बढ़ती है, ऐसे ही उनका घर है, घर को, और घर में क्या है उसके में, घर मतलब हर्ट रूपी घर है उसका, और हर्ट रूपी घर में उसकी यादें क्या कर गई हैं, पॉपुलेटेड कर गई हैं, आबादी उसकी बढ़ गई है, मतलब मेमोरी रूपी, यादगार रूपी जनसंख्या उसमें भर गई है। ठीक है, कितनी अच्छी पोइटिक इमेजरी एक्सप्रेस की है यहाँ पर पोइट ने। ऑफ हिज वाइफ, उसकी पत्नी की। दीज मेमोरीज, ये यादगारें, साइन चमकती हैं, इन हिज हार्ट, उसके हृदय में, लाइक ब्राइट स्टार, चमकीले तारों की तरह, ऑफ द स्काई मीन्स आकाश के, आकाश के चमकीले तारों की तरह ये उसके हृदय में चमकती हैं ये यादें। हिज वर्ल्ड इज कन्फाइंड, उसका जो वर्ल्ड है, संसार है, कन्फाइंड हो गया है टू हर मेमोरीज, उसकी मेमोरी के लिए। ठीक है, कन्फाइंड का मतलब होता है सीमित हो जाना। ठीक है, तो उसका जो वर्ल्ड है वो कन्फाइंड हो गया है, सीमित हो गया है, बस गया है टू हर मेमोरीज, उसकी यादों के लिए। ठीक है, इस तरह से ये हमारा Stanza-5 भी क्लियर हो जाता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट स्टेंजा पर चलेंगे। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।